फ्रेंड्स, palak paneer की आज मैं एक ऐसी सब्जी लेकर आई हूँ जिसे बनाना बहुत ही सिंपल है। आपने इस ढंग से अगर palak paneer को नहीं बनाया है तो बिल्कुल नया तरीका है। हो सकता है कि आपने अभी इस तरह से नहीं देखा हो बनाना। तो बहुत ही कम समय में ये palak paneer बन जाते हैं। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए 250 ग्राम palak हमने लेकर धो लिया है। आपको इसकी डंठल निकालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और इधर देखिए हमने चार लाल मिर्च इस तरह से जो फ्रेश वाली आती है और तीन छोटी प्याज जिसे हमने दो दो टुकड़े कर लिए हैं, तीन टमाटर, इसे भी दो दो पीस हमने कर लिया है। तो चलिए पैन को हम फ्लेम पर रखेंगे। इसमें एक चम्मच डालेंगे सरसों की तेल और इसमें हम अपनी प्याज, टमाटर और लाल मिर्च सारी चीज़ों को इसमें डाल देंगे ताकि इसमें थोड़े थोड़े ये हल्के से रोस्ट हो जाए। तो चलिए इसे रोस्ट करना है। हल्का लाइट गोल्डन कलर में हमें इसे रोस्ट कर लेना है। फ्रेंड्स, इस सब्जी को बनाने के लिए आपको बहुत अधिक मेहनत की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है और ये रेस्टोरेंट से भी अच्छी बनती है। बहुत ही टेस्टी और सिंपल तरीका है जिसमें आपको अलग से palak उबालने की भी ज़रूरत नहीं है। बहुत ही सिंपल तरीके से आप बना सकते हैं और समय की भी आपकी बचत होगी। और इस तरह से देखिए हमारी प्याज टमाटर हल्का हल्का गोल्डन हो चुकी है। अब हम इसे इस तरह से और भी एक मिनट रखेंगे और बीच में इस तरह से आप फिर पलट दीजिए और बीच में स्पेस बना देते हैं। इसमें अब हम डालेंगे कम से कम छः से सात काजू। तो अगर मेरे पास तो टुकड़े थे काजू के, मैंने उसे डाले हैं। अगर होल काजू हो तो छः सात काजू आप इसमें डाल लीजिए और इसे भी इसमें हम एक मिनट तक रोस्ट करेंगे। फ्रेंड्स, काजू आप स्टार्टिंग में नहीं डालिएगा क्योंकि काजू बहुत जल्दी रोस्ट हो जाते हैं तो उसका टेस्ट चेंज हो जाता है। उसे हमें लाइट गोल्डन ही रखना है। बस अब सारी चीज़ें हमारी इसमें रोस्ट हो चुकी हैं। अब हम इसमें अपने palak को ऐड कर देंगे। तो इस ढंग से अगर palak को आप इसी समय ऐड करके और इसी में बॉईल कर लेते हैं तो आपकी समय की भी बचत होती है। और सच मानिए फ्रेंड, ये सब्जी इतनी अच्छी ये ग्रेवी बनती है कि आप अगर एक बार खाएंगे तो बार-बार इसी प्रोसेस से इसको बनाएंगे। तो चलिए palak सारे डालने के बाद इसमें आपको कुछ भी और पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि palak अपना पानी खुद छोड़ता है। पाँच से छः मिनट तक हम इसे लो फ्लेम पर, लो टू मीडियम फ्लेम पर हम ढककर पका लेंगे। देखिए palak ने अपने पानी को छोड़ दिया है इसमें। बस हाई फ्लेम पर अब हम इसे एक से डेढ़ मिनट तक और भी ढककर पका लेंगे ताकि थोड़े से जो इसमें पानी अधिक है वो इसमें सूख जाए। तो फ्रेंड्स, है ना बहुत ही यूनिक और एक अलग स्टाइल से बनने वाली ये palak paneer की सब्जी। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये सब्जी कैसी बनी। तो चलिए अब ये हमारे मसाले के लिए सारी चीज़ें रोस्ट हो चुकी हैं, इसे हम फ्लेम को बंद कर देते हैं।
और इसे अलग प्लेट में आप निकाल लीजिए ताकि ये अच्छी तरह से ठंडे हो जाए। फिर हम इसे ग्राइंड करके इसका पेस्ट बना लेंगे। तब आइए अब फ्लेम पे हम अपनी पैन को रखेंगे और इसमें हम डालेंगे थ्री टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल।
अब फ्लेम को फिर।
और फ्रेंड्स, इस मस्टर्ड ऑयल में अब हम अपने पनीर को, ये हमने 200 ग्राम पनीर लिए हैं जिसे हमने छोटे छोटे क्यूब्स में काट लिए हैं। वैसे इस रेसिपी में अगर फ्रेंड आप चाहें तो कच्चे पनीर का भी यूज़ कर सकते हैं। आप फ्राई नहीं कीजिए अगर आप नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि अक्सर palak paneer में बिना फ्राई किए हुए पनीर को ही लोग यूज़ करते हैं, तो आप भी वैसे कर सकते हैं। मैं लेकिन इसे हल्का सा गोल्डन कर रही हूँ, इससे थोड़ा सा इसका टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है। तो इसे आपको हल्का हल्का बस रोस्ट कर लेना है, बहुत अधिक लाल नहीं करना है। आइए हमारे पनीर भी देखिए रोस्ट हो चुके हैं, इसे हम निकाल लेते हैं। अब उसी ऑयल में हमने डाला है एक चम्मच खड़ा जीरा, एक दालचीनी की स्टिक, दो हरी इलायची, चार लौंग और इन सारे खड़े मसालों को रोस्ट कर लेंगे। इधर देखिए हमारे ये मसाले भी ठंडे हो चुके हैं, उसे हम पेस्ट बना लेंगे। अब हम इस ऑयल में डालेंगे एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। आप चाहें तो जिस समय palak, प्याज, टमाटर रोस्ट कर रहे हैं उसमें भी लहसुन अदरक को डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें पेस्ट डाला है क्योंकि वो सारे मसाले में भी आप लहसुन अदरक को ग्राइंड करके डाल सकते हैं। बस लहसुन अदरक हल्का सा भुन जाए, इसमें डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधी चम्मच ही हमने लाल मिर्च पाउडर ली है, क्योंकि हमने स्टार्टिंग में भी चार लाल मिर्च लिए थे तो बहुत तीखे हो जाएंगे, इसलिए मिर्च की आप क्वांटिटी थोड़ी लिमिट रखिए। बस सारे ड्राई मसाले हमारे देखिए भुन चुके हैं, बहुत जल्दी ये भुन जाते हैं। अब आइए इसमें हम अपने इस पेस्ट को डाल देते हैं जिसे हमने ग्राइंड किया था। अब सारे पेस्ट को डालने के बाद इसमें हम अब सबसे लास्ट में मिला देंगे सॉल्ट, स्वाद अनुसार नमक मिलाइए और सारे मसालों को अच्छी तरह से हम इसमें भुनेंगे। सब मिक्स कीजिए और इसे अब हम ढककर लो फ्लेम पर कम से कम चार से पाँच मिनट तक तब तक भुनेंगे जब तक कि इसमें से ऑयल सेपरेट ना हो जाए। तो फ्रेंड्स, वैसे तो ये सारे चीज़ें भुनी हुई हैं और बहुत लगभग पक चुकी हैं, बहुत लंबा समय नहीं लगता इसे पकाने में, चार से पाँच मिनट में आपके ये सारे पेस्ट पक पक जाएंगे। तो देखिए अब हमारे इस तरह से ये छींटे पड़ते हैं तो आप इसे ज़रूर ढक दिया कीजिए। और देखिए अब इसमें हमारे ये सारे मसाले अच्छी तरह से पक चुके हैं, ऑयल सेपरेट हो गए थे। चलिए अब इसे हम फिर से चला लेते हैं और अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला। तो गरम मसाला को भी इसमें ऐड कीजिए और मिलाने के बाद अब हम इसमें दो चम्मच मिलाएंगे फ्रेश क्रीम। तो अगर आप मार्केट से फ्रेश क्रीम लाते हैं तो वो डालिए, या फिर घर में ही जो दूध की मलाई होती है उसकी भी क्रीम आप डाल सकते हैं इसमें। दो चम्मच बहुत ही अच्छी बनती है वो भी डालने से। तो चलिए इसे भी हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं।
तो फ्रेश क्रीम से इसका टेस्ट फ्लेवर बहुत ही बढ़ जाता है फ्रेंड्स। बस तब तक इसे भूनेंगे जब तक इसमें से ऑयल सेपरेट ना हो जाए और क्रीम हमारी अच्छी तरह से मिक्स ना हो जाए। जैसे जैसे क्रीम मिक्स होती है ऑयल सेपरेट होने लगते हैं। अब आइए इसमें हम अपनी पनीर को ऐड कर देते हैं और इसमें अच्छी तरह से पनीर को ऐड कीजिए और बस इसे ढककर हम तीन से चार मिनट तक इसमें पका लेंगे ताकि पनीर में अच्छी तरह से सारे फ्लेवर आ जाए। इसे मैं बहुत अधिक ग्रेवी वाली नहीं बना रही हूँ फ्रेंड्स, ये इसी ढंग से अच्छे लगते हैं, बहुत पतले अच्छे नहीं लगते हैं ये सब्जी। तो कैसी लगी आपको हमारी ये palak paneer की सब्जी ज़रूर बताइएगा, सबके साथ शेयर भी कीजिएगा और लाइक बटन पे भी प्रेस कीजिएगा। और फ्रेंड्स जिन्होंने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करिएगा। ओके।